Welcome to English Baba channel guys. या तो आपके summer break, summer vacation start हो गया होगा या शायद एक दो दिन में स्टार्ट हो जाएगा। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ये वाली बात बता दीजिए कि सर मेरा समर ब्रेक इस तारीख से शुरू हो गया है या इस तारीख से शुरू होगा। गाइस ऑलरेडी अप्रैल और लगभग मई भी जाने वाला है। ये वो टाइम है जिस टाइम पे अगर आपने अपने समय को, अपने टाइम को मैनेज कर लिया आज, तो तुम्हें टॉपर बनने से कोई रोक नहीं पाएगा। इस वीडियो को पूरा देख लेना, तीन ऐसी स्ट्रेटजीज बताने वाला हूं, चाहे आप क्लास सिक्स्थ में हो, ट्वेल्थ में हो, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा और इन स्ट्रेटजीज को आपने फॉलो, फॉलो कर लिया, आपको टॉपर बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। देखो चिल्ड्रन, या तो इस summer vacation को पूरी तरह से मौज मस्ती में, पूरी तरह से आईपीएल में, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और इन सारी बातों में लगा दो, या फिर दूसरा जो तरीका है वो ये है, मैं आपको ये नहीं मना कर रहा कि आप बिल्कुल भी फेसबुक मत चलाओ, इंस्टाग्राम मत चलाओ या दस मिनट भी टीवी मत देखो या आईपीएल की हाईलाइट्स भी नहीं देखो। मैं ये कह रहा हूं कि आप एक छोटा सा ऐसा time table प्रिपेयर करो कि हाँ भाई ये मेरा टीवी देखने का टाइम है, ये मेरा इंस्टाग्राम चलाने का टाइम है, लेकिन ये मेरा पढ़ाई करने का टाइम है। अगर आज मान के चलो आप एक किसान हो जो खेती करता है, अगर आज बीज नहीं डाला तो चार महीने बाद फसल कहां से बनेगी मेरे भाई। और ये जो तुम्हारा दिमाग है, ये हम सबका जो दिमाग है ये आलसी रहना चाहता है, ये नहीं चाहता। हम सबका दिमाग कैसा है, आलसी है। ये चाहता है कि पूरे दिन भाई साहब मोबाइल लेके मोबाइल में फ्री फायर खेलता रहूं, इंस्टाग्राम की रील्स अपलोड करता रहूं, और फिर at the end of the day आपको होता है रेग्रेट, अरे यार आज का दिन भी पूरा मैंने बर्बाद कर दिया, काश के आज चल यार कल से पढ़ाई करूंगा, चल यार परसों से पढ़ाई करूंगा, अच्छा आज बुआ जी आ गई है घर में, चल पक-, कल से तो पक्का पढ़ाई करूंगा। गाइस जब तक आप नोटबुक और पेन नहीं उठाओगे, time table नहीं बनाओगे, मैं ये नहीं कह रहा कि सुबह चार बजे जग जाओ, मैं ये भी नहीं कह रहा कि रात के दो बजे तक पढ़ो, अपना स्लॉट ढूंढो, टाइम को चुराओ। कहां, अच्छा ओके यहां पे मुझे कोई डिस्टरबेंस नहीं मिल रहा एक से लेके तीन बजे तक, ये जो दो घंटे हैं इन दो घंटे में फोड़ दूंगा। फिर से दोबारा बता रहा हूं, ये वाले summer break can break you और कैन मेक यू। दोबारा सुनो इस स्टेटमेंट को, these summer vacations can make you a topper और कैन ब्रेक यू। या तो तुमको ये टॉपर बना सकती हैं या तुमको टॉपर से नीचे गिरा सकती हैं। मैं तीन कैटेगरी बता रहा हूं ऐसे स्टूडेंट्स की। नंबर वन, जो सबसे बढ़िया कैटेगरी है, जिन्होंने अप्रैल से ही पढ़ाई शुरू कर दी है, उनको कोई टेंशन नहीं, क्योंकि वो जो बच्चा है वो दूर की सोच रहा है।
वो बच्चा दूर की सोच रहा है कि 10 महीने बाद, 11 महीने बाद जब रिजल्ट आएगा ना, उस टाइम पे ये जो मेरी मेहनत है, आज जो मैं पसीना बहा रहा हूं, आज जो मैं मेहनत कर रहा हूं, उसका रिजल्ट आएगा। दूसरी कैटेगरी ऐसी है कि अच्छा सर हमारे यूटीज हुए थे बीच में 10 मार्क्स वाले, 20 मार्क्स वाले, तब तो मैंने थोड़ी बहुत किताब उठाई थी, तो बस थोड़ा बहुत मैंने पढ़ा नहीं तो। और तीसरी कैटेगरी भाई साहब ऐसी है जो यूं कह रहा है अरे अभी तो पूरा साल पड़ा है, अरे अभी तो आईपीएल चल रहा है। तो गाइज अगर आप थर्ड कैटेगरी में हो जो ये सोच रहा है या जिसका दिमाग ये कहलवा रहा है कि अभी अभी तो बहुत टाइम पड़ा है, अभी तो पूरा साल पड़ा है, ये कर दूंगा वो कर, ये धोखा दे रहे हो आप अपने आप को। उसी ब्रेन को री मैसेज करो, रीवायरिंग बोलते हैं। आप मेरी बात को गूगल कर लेना, यूट्यूब पे देख लेना, you can rewire your brain. जो ब्रेन आपको आलसी बनने का मैसेज दे रहा है उसको ये मैसेज दे दो कि यू आर माय सर्वेंट. ये जो ब्रेन है जो मुझको बार-बार कह रहा है बस इंस्टाग्राम चलाते जा, बस रील्स स्क्रॉल करते जा, इसको इसके मास्टर बन जाओ। कह दो इससे कि नहीं यार रील्स मैंने देख ली 15 मिनट, देख ली आधा घंटा, अब 2 घंटे मोबाइल नहीं छूंगा, और अगर छूंगा भी तो कुछ अच्छी वीडियोस देखूंगा। मैंने English Baba चैनल पे क्लास 6 से लेके class 12 तक हर चैप्टर के एनसीईआरटी सॉल्यूशंस डाल दिए हैं। बनाओ आज नोट्स, लो टारगेट इस वीडियो में, लिख दो कि सर आज से पढ़ाई करने बैठ जाऊंगा, ठीक है सर खेलने का मेरा ये टाइम रहेगा, ये मेरा टीवी देखने का टाइम रहेगा, लेकिन ये वाले 4 घंटे, और मैं ये भी नहीं कह रहा कि वो 4 घंटे लगातार हो, भाई 2 घंटे आप सुबह दे दो, 1 घंटा दोपहर में दे दो, एक डेढ़ घंटा शाम को दे दो, दैट इज इनफ। लेकिन आज से ही अपना चार्ट बनाइए, अपना time table बनाइए और आज से ही लग जाइए। कौन-कौन इस चीज में मेरे साथ है कि सर आपका ये वीडियो देखने के बाद अब मैं अपना time table बना रहा हूं, अपने उस पर काम करूंगा। अच्छा, कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं, भाई साहब अगर पढ़ने की बात आएगी तो केवल मैथ पढ़ूंगा, साइंस पढ़ूंगा, मैथ पढ़ूंगा, साइंस पढ़ूंगा, भाई इंग्लिश कौन पढ़ेगा, भाई हिंदी कौन पढ़ेगा, भाई सोशल साइंस कौन पढ़ेगा, दूसरे जो लर्निंग सब्जेक्ट्स हैं वो कौन पढ़ेगा? क्या मैथ्स 100 मार्क्स का है तो क्या हिंदी 100 मार्क्स का नहीं है? फिर बच्चे ये कहते हैं अगर आप या आपके घर में कोई भैया दीदी कोई रह रहा है जिन्होंने अभी 10th या 12th के, अ, पेपर दिए हैं, उनसे पूछना, वो कहेंगे मैथ्स में तो बढ़िया नंबर है, साइंस में तो बढ़िया नंबर है, लेकिन इंग्लिश में केवल 70 रह गए। अरे भैया तुम ये बताओ, क्या तुमने इंग्लिश के लिए कोई स्ट्रेटेजी बनाई थी? क्या तुमने इंग्लिश चिल्ड्रन वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आपको बता दूं, अगर आप क्लास 6, 7th या 8th में हो, या आपका कोई भी ब्रदर है या सिस्टर है जो क्लास सिक्स सेवंथ एट्थ में है और किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, किसी भी ओलंपियाड की तैयारी कर रहा है, ओसवाल बुक से बेस्ट कुछ भी नहीं हो सकता। और मैं आपको बता रहा हूं ये कौन-कौन से कंपटीशन कवर कर रही है, कौन-कौन से olympiad, I M O, S E A M O, I S T S E, U I M O, I S O, N M I T O, S G F, Hindustan olympiad, U N R M O, और इसमें सीबीएसई, आईसीएसई और स्टेट और इंटरनेशनल बोर्ड का भी जो आपको जो मटेरियल है वो भी इसके अंदर मिलेगा। तो आपका कोई छोटा भाई बहन है या आप खुद हो या कोई पेरेंट है जो इस वीडियो को देख रहा है, I strongly recommend for grade six to eight any competition, any olympiad you are going for, go with Oswal books. Books कहां से खरीदनी है, बुक्स का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहीं से जाओ और अभी जाके, अभी जाके अपनी अपनी बुक्स को परचेज कर लीजिए। चिल्ड्रन, सारे सब्जेक्ट इक्वली इंपॉर्टेंट हैं, इस बात को जितनी जल्दी अपने भेजे में घुसा लोगे उतना ही फायदे में रह जाओगे लास्ट के लिए। मैं तुमको तुम्हारे फेवरेट आईपीएल जो आजकल तुम लोग देख रहे हो उसी का एग्जांपल दे रहा हूं। अगर टीम केवल एक प्लेयर पर रिलाई करेगी कि भैया विराट कोहली रन बनाए और कोई कोई कुछ ना करे तो आरसीबी कभी नहीं जीतेगी। Every player has to play on its part. Her player को अपने पार्ट पे अपना काम करना पड़ेगा, तब टीम बनती है और तब टीम जीतती है। In the same way you have to study each and every subject. ठीक है, मैं मानता हूं मैथ और साइंस को थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगेगा, थोड़ा सा ज्यादा टाइम दे दो, but that does not mean that you will neglect, uh, Hindi, that you will neglect English और social science. Please make a time table. Please इस तरह से एक शेड्यूल बनाओ कि सर ठीक है मैं एक आध घंटा, एक एक घंटा मैथ साइंस को दे रहा हूं, तो यार आधा आधा घंटा तो ये भी डिजर्व करते हैं ना। दोबारा बता रहा हूं, सीबीएसई बार बार बता रही है, इस बार तुम्हारे एग्जाम में और तुम्हारे टीचर ने भी बता दिया होगा कि जो 25% क्वेश्चंस हैं वो आ रहे हैं एमसीक्यू बेस्ड। आपने, आप लोगों के प्यार और सपोर्ट ने हमें हमारे एमसीक्यू चैनल के लिए भी सिल्वर प्ले बटन दिलवा दिया है। एमसीक्यू चैनल पे क्लास सिक्स से लेके class 12 तक हर सब्जेक्ट के एमसीक्यू मैंने बना दिए हैं। 10 मिनट में 50 एमसीक्यू, 8 मिनट में 40 एमसीक्यू। हो सकता है वो जो चैनल है आपको ना मिले, उस चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अभी जाके हमारे एमसीक्यू चैनल वाली फैमिली का हिस्सा बन जाओ। 1,19,000 सब्सक्राइबर्स उसमें ऑलरेडी हो गए हैं। तो अगर आप हमारे एमसीक्यू चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ। और आज ये वीडियो देखने के बाद कौन-कौन मतलब ये कमिट कर रहा है कि सर अब तक तो मैं बर्बाद कर रहा था, लेकिन आपकी बात से इंप्रेस होके, आपकी बात को सुन के आज से ही पढ़ाई करने बैठ जाऊंगा, ठीक है खेलने जाऊंगा, ठीक है आ, दूसरे काम करूंगा, लेकिन पढ़ाई के साथ किसी भी तरह का कोई भी कॉम्प्रोमाइज मैं नहीं करूंगा।
एक चीज को थोड़ा सा बस ध्यान से समझना, जब तुम्हारे रेगुलर स्कूल चल रहे थे तब तुम लगभग सात से आठ घंटे अपने स्कूल में देते थे। बच्चा कहेगा सर साढ़े छह बजे मेरी बस आ जाती है, साढ़े छह बजे बस में जाने के लिए मुझे साढ़े पांच बजे से रेडी होना पड़ता है, फिर सर मैं डेढ़ बजे छुट्टी होती है, ढाई बजे तक घर आ पाता हूँ, ये आ पाता हूँ, मानते हो? फिर उसके बाद आप ट्यूशन भी जाते हो एक आध घंटा, मेरी वीडियोस भी देखते हो आप, ठीक है, मान लिया। अब आप वो ही टाइम जो आप स्कूल में कमिट कर रहे थे, जो स्कूल में डिवोट कर रहे थे, क्या हम उसी टाइम में थोड़ा सा पढ़ाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते? क्या आपने बच्चों को या खुद को ये कहते हुए सुना होगा ना, अरे मम्मी कहां से काम करूं, मम्मी सुबह से लेके शाम तक तो स्कूल में रहता हूं, उसके बाद बस एक घंटा लगा देती है, उसके बाद ट्यूशन जाता हूं, ट्यूशन का अलग काम मिल रहा, अब ये मिल रहा है। तो क्या हमारे पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी नहीं है समर वेकेशंस की फॉर्म में कि ये जितना भी पेंडिंग वर्क है, जितने भी चैप्टर्स हैं, अगर हम ऑलरेडी पढ़ाई कर रहे हैं तो दो दो चैप्टर आगे कर लें, स्कूल से आगे चलो। अब ये तुम्हें डिसाइड करना है कि भैया बस पास होना है, बस मुझे तो सर पचास साठ परसेंट आ जाए मेरे लिए तो बहुत है, तो, तो सही है, बढ़िया कर रहे हो। But if you want to become the topper, if you want to beat the best, you have to be the best. अगर टॉपर बनना है, अपने क्लास के टॉपर्स को बीट करना है या टॉपर बने रहना है, उसके लिए रोज काम करना पड़ेगा। लोग धोनी पे उंगली उठाते हैं कि इतना बड़ा हो गया, अभी तक संन्यास नहीं ले रहा, ये नहीं ले रहा, वो नहीं ले रहा, लेकिन आप उसके मैच के पीछे की प्रैक्टिस देखो, आप हिल जाओगे भाई साहब। इस पर्टिकुलर एज में वो बंदा हार नहीं मानना, वो कह रहा नहीं हारूंगा नहीं, छोड़ूंगा नहीं, कुछ हो जाए अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा। तुम तो यार नाइन्थ में हो, तुम तो ट्वेल्थ में हो, तुम तो टेंथ में हो, तुम तो अभी पंद्रह साल के हो भाई, अभी सोलह साल के हो, तुम्हारे अंदर तो ऐसा जज्बा होना चाहिए कि इस बार देखता हूं कौन मुझे पीछे कर दे, इस बार देखता हूं कौन मुझे रोकेगा, इस बार उन रिलेटिव्स को जवाब देना है जो मेरी मम्मी को ताना मार रहे थे कि तुम्हारे लड़के के कम नंबर आए। इस बार मैं देखूंगा। I am ready this time to shine. मैं शाइन करने के लिए रेडी हूं, चमकने के लिए रेडी हूं, क्योंकि परमात्मा ने, उस परमेश्वर ने मुझे कंप्लीट बनाया है और ये मेरा टाइम है और मेरा टाइम शुरू होता है आज से। अगर तुम सब मेरे साथ इस जर्नी में हो तो लिख देना sir we are with you in this journey. और अगर इस तरह के वीडियोस रेगुलर चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सो दैट आपको हमारे सारे अपडेट्स मिले। ओसवाल बुक्स का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अभी जाके अभी चेकआउट कर लीजिए। एमसीक्यू चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, उस फैमिली के साथ जुड़ जाइए। मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।